बेंगलुरु में जिस व्यक्ति ने अपनी जान दे दी, सुसाइड कर ली, खुदकुशी कर ली, उसके बाद पुलिस बेंगलोर से पुलिस जो है जौनपुर, जहां उनकी ससुराल है, वहां पे जांच पड़ताल के लिए आई। अतुल सुभाष की आत्महत्या मामले में हुए मुकदमे में गुरुवार यानी 12 दिसंबर को बेंगलुरु पुलिस जौनपुर पहुंची, जो कि अतुल सुभाष की सुसाइड से जुड़े तमाम पहलुओं की जांच करेगी। वहीं अतुल सुभाष के जौनपुर स्थित ससुराल वालों के घर पर ताला लग गया है। अतुल की सास और उसका बेटा अंधेरे में जाते हुए देखे गए। डरी सहमी सास दोनों हाथ जोड़ते हुए भागती हुई नजर आई। वहीं पहले से खड़ी हुई बाइक पर अतुल की सास और उसका बेटा बैठकर निकल गए। अतुल की खुदकुशी का मामला पूरे देश में सुर्खियों में बना हुआ है। हर तरफ इसकी चर्चा हो रही है। इसी बीच अतुल की पत्नी निकिता सिंघानिया की मां निशा सिंघानिया अपने घर ताला डालकर मंगलवार की रात चुपके से अपने बेटे अनुराग सिंघानिया के साथ निकल गई। बताया जा रहा है कि रात करीब ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर निशा सिंघानिया अपने घर से निकली और धीरे से ताला लगाया। पीछे से रास्ते से किला के पास पहुंची। वहां पहले से खड़ी एक बाइक पर सवार होकर मां व बेटे सिपाहा की तरफ निकल गए। इस दौरान कुछ मीडिया वालों ने वीडियो बनाते हुए पूछा कि कहां जा रहे हैं, तो बेटे ने कहा कि मां की तबीयत खराब है, उन्हें दिखाने जा रहे हैं। एआई इंजीनियर अतुल सुभाष के सुसाइड मामले में जौनपुर पुलिस मृतक के ससुराल पहुंची, घटना से जुड़ी जानकारी हासिल की। पुलिस की माने तो घटना के बाद लगी भीड़ की सूचना पर पुलिस कानून व्यवस्था को ध्यान में रखकर वहां पहुंची थी। मामले में अतुल की पत्नी निकिता सिंघानिया की सफाई भी सामने आई है। दरअसल निकिता ने साल 2022 में अतुल के खिलाफ पुलिस में एक शिकायत दर्ज कराई थी, जिसमें अतुल और उसके परिवार पर दहेज के लिए प्रताड़ित करने का आरोप लगाया गया था। निकिता ने शिकायत में यह भी कहा कि उसके पति और ससुराल वालों की दहेज की मांग के चलते ही उसके पिता की सदमे में मौत हो गई थी। हालांकि अतुल ने अपने सुसाइड नोट में अपने ऊपर लगे सभी आरोपों का जवाब दिया है। अप्रैल 2022 में उत्तर प्रदेश के जौनपुर में निकिता ने अतुल और उसके परिजनों के खिलाफ दहेज प्रताड़ना की शिकायत दर्ज कराई थी। इस शिकायत में अतुल के साथ ही उसके माता-पिता और भाई को भी आरोपी बनाया गया। दहेज प्रताड़ना के अलावा निकिता ने अतुल पर उसके साथ मारपीट करने और डराने धमकाने का भी आरोप लगाया था। वहीं कुछ मीडिया रिपोर्ट्स की अगर माने तो निकिता ने बताया कि उसकी अतुल से शादी 26 अप्रैल 2019 को हुई थी, लेकिन उसके पति और सास ससुर दहेज को लेकर नाखुश थे। वे 10 लाख रुपए दे और देने की मांग कर रहे थे। निकिता ने आरोप लगाया कि दहेज के लिए उसे प्रताड़ित किया जाता था। जब उसने अपने माता-पिता को इसके बारे में बताया तो उन्होंने कहा कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, वो अपने ससुराल में ही रहे, लेकिन उसके पति और सास ससुर के व्यवहार में कोई बदलाव नहीं आया।
निकिता का दावा है कि अतुल उसे शराब पीकर पीटता था और उसकी सारी सैलरी अपने बैंक खाते में ट्रांसफर कर लेता था। अतुल सुभाष को आत्महत्या के लिए उकसाने के मामले में पत्नी निकिता, उसकी मां निशा, भाई अनुराग और चाचा सुशील सिंघानिया को आरोपी बनाया गया है। पुलिस की एक टीम भी उत्तर प्रदेश के जौनपुर भेजी गई है, जो निकिता और उसके परिवार वालों से पूछताछ करेगी। आरोपों पर चाचा सुशील ने कहा कि मुझे मीडिया की खबरों से पता चला कि एफआईआर में मेरा भी नाम है, लेकिन मेरा इससे कोई नाता नहीं है। तलाक मामले की सुनवाई बीते तीन सालों से चल रही है और अब ये अचानक सब हुआ है। हमारा परिवार दोषी नहीं है और इस मामले में अदालत फैसला देगी। सुशील सिंघानिया ने कहा कि सुभाष के आरोप बेबुनियाद हैं, निकिता यहाँ नहीं है और जब वो आ जाएगी तो वो सारे सवालों के जवाब देगी। मैं उसका चाचा हूं, लेकिन मुझे इस केस के बारे में कोई ज्यादा जानकारी नहीं है। निकिता के आरोपों का अतुल ने अपने सुसाइड नोट में ही जवाब दे दिया था। पत्नी को पीटने के आरोपों पर अतुल ने लिखा था कि अगर मैंने उसे पीटा तो उसने अदालत में आज तक इसका कोई सबूत या तस्वीर क्यों नहीं पेश की। अतुल ने लिखा कि मैं एक मजबूत कदकाठी का व्यक्ति हूं, अगर मैं उसे पीटता तो उसकी कोई हड्डी टूटती या चोट का निशान होता। क्या उसने कोई तस्वीर दिखाई या इसका कोई गवाह है? दस लाख के दहेज के आरोपों पर अतुल ने लिखा कि हमने दस लाख रुपए के दहेज की मांग की, ये सबसे बड़ा हास्यास्पद आरोप है। मेरी पत्नी ने दावा किया कि जब वो मुझे छोड़कर गई थी तो मैं चालीस लाख रुपए सालाना कमाता था और बाद में अस्सी लाख रुपए सालाना कमाने लगा। ऐसे में जो व्यक्ति चालीस से अस्सी लाख रुपए कमा रहा है तो क्या वो दस लाख रुपए की मांग करेगा और इसके लिए उसकी पत्नी और बच्चा उसे छोड़कर चले जाएं? निकिता के पिता की मौत पर अतुल ने लिखा कि निकिता ने खुद स्वीकारा है कि उसके पिता कई साल से डायबिटीज और दिल की बीमारियों से जूझ रहे थे और डॉक्टरों ने उन्हें कुछ ही महीने का समय दिया था। ऐसे में मेरे और मेरे परिवार द्वारा दस लाख रुपए की दहेज की मांग करने से उनकी मौत की बात किसी बॉलीवुड की कहानी जैसी है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।